वरंगल पुलिस द्वारा लोगों को नोटिस जारी करने पर केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी की कड़ी प्रतिक्रिया रही है। उन्होंने कहा है कि व्हाट्सएप संदेशों के आधार पर नोटिस देने की कोई जगह नहीं है। किशन रेड्डी ने कहा है कि वे नोटिस के नाम पर फूट कर राजनीति कर रहे हैं। उन्होंने पाँच बजे नोटिस दिया और मुझे छह बजे सुनवाई में शामिल होने के लिए कहा है। क्या हम कलवकुंतला परिवार के गुलाम हैं? ये कहकर किशन रेड्डी निकल गए। किशन रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना समाज बीआरएस की राजनीति देख रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी महीने की आठ तारीख को हैदराबाद आएंगे और इससे भारत राष्ट्र समिति ने उसी दिन महाधरना का आह्वान किया। बीआरएस ने कार्यकारी अध्यक्ष केटीआर ने सिंगरेनी के निजीकरण के प्रयासों के विरोध में इस महीने की आठ तारीख को मंचिरियाल, भूपल्लापल्ली, कोत्तागुडेम और रामागुडम सिंगरेनी क्षेत्र में महाधरना का आह्वान किया है।
केटीआर ने सिंगरेनी क्षेत्रों के विधायकों और पार्टी जिलों के अध्यक्षों से इस बारे में चर्चा की है। केटीआर ने कहा है कि केंद्र सरकार सिंगरेनी का पूरी तरह से निजीकरण करने की साजिश कर रही है। उन्होंने कहा है कि भले ही राज्य सरकार और सिंगरेनी के मजदूरों ने निजीकरण के प्रयासों को रोकने के लिए कई बार अनुरोध किया है, लेकिन केंद्र ने खनन नीलामी प्रक्रिया को एक बार फिर से सामने ला दिया है। उन्होंने इस बात की आधारता व्यक्त की कि पूर्व में खनन नीलामी के लिए निजी कंपनियों से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली थी, फिर भी केंद्र फिर से प्रयास कर रहा है। केटीआर ने मांग की है कि बिना नीलामी के सिंगरेनी का कोयला खदानें आवंटित की जाए। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार बार बार तेलंगाना पर वॉर करते कि कुत्सित मंशा से सिंगरेनी के निजीकरण की साजिश रच रही है। उन्होंने कहा कि लाभ में चल रहे सार्वजनिक उपक्रमों को बेचने वाली केंद्र सरकार सिंगरेनी को भी बेचने की योजना बना रही है। केटीआर ने कहा है कि केंद्र सरकार मुनाफे की राह पर चल रही सिंगरेनी को कोयला खदान आवंटित नहीं करने की नापाक मंशा से आगे बढ़ रही है।
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय को दसवीं कक्षा के हिंदी प्रश्न पत्र लीक मामले में जमानत मिल गई है। संजय के वकील विद्यासागर रेड्डी ने हनुमाकोंडा प्रधान न्यायिक प्रथम श्रेणी मजिस्ट्रेट के पास जमानत याचिका दायर कर जमानत मांगी है। पीपी ने इस पर काउंटर याचिका दायर की है। पुलिस ने बंडी संजय को तीन दिन की हिरासत में देने के लिए याचिका दायर की थी। अदालत ने हिरासत याचिका सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी।
उसके बाद जमानत याचिका पर करीब आठ घंटे तक लंबी बहस चली और पीपी ने तर्क किया है कि दसवीं की परीक्षा चल रही है और बंडी संजय एक प्रतिष्ठित व्यक्ति है, इसलिए मामले की जांच को प्रभावित करने का यह एक मौका है। व्हाट्सएप संदेश के आधार पर वकीलों ने तर्क दिया कि बंडी संजय को अवैध रूप से गिरफ्तार किया गया था। पीपी ने कहा है कि जैसा कि हिरासत याचिका सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी गई थी।
जमानत याचिका पर सुनवाई भी सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी जानी चाहिए। बंडी संजय के वकीलों ने अदालत से जमानत याचिका पर फैसला करने का एक अनुरोध किया कि क्योंकि अदालत लगातार तीन दिनों से छुट्टी पर थी। दोनों पक्षों की लंबी बहस सुनने के बाद जज बंडी ने संजय को सशर्त जमानत देने के आदेश जारी किए। बंडी ने संजय को बीस हजार के मुचलके के साथ मामले की जांच में पूरा सहयोग करने का आदेश दिया। संभावना जताई जा रही है कि जमानत मिलने के बाद शुक्रवार सुबह बंडी संजय को करीमनगर जेल से रिहा कर दिया जाएगा।
विधायक इटेला राजेंद्र ने पुलिस द्वारा दिए गए नोटिस का जवाब दिया है। उन्होंने वारंगल डीसीपी को पत्र लिखा कि वह इस महीने की 10 तारीख को सुनवाई में शामिल होंगे, जैसा कि वारंगल पुलिस ने कल उपस्थित होने के लिए नोटिस दिया था, लेकिन पहले के कार्यक्रम के कारण डीसीपी ने एक पत्र में कहा था कि वह कल उपस्थित नहीं हो पाएंगे।
इससे पहले इटेला ने पुलिस से कहा है कि वह वकीलों से सलाह करते तय करेंगे कि क्या करना है। उन्होंने ये पूछा है कि उन्हें नोटिस भेजने की जरूरत क्यों पड़ी। उन्होंने कहा कि अगर वह कुछ भी करते हैं तो उनके पास साहसपूर्वक बोलने की हिम्मत है और अगर वह अपनी शक्ति का दुरुपयोग करते हैं तो उन्हें निश्चित रूप से दंडित किया जाएगा। इटेला राजेंद्र ने स्पष्ट किया है कि जरूरत पड़ने पर वह अपना फोन अधिकारियों को देंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 8 तारीख को तेलंगाना का दौरा करेंगे। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने कहा है कि क्रम से शहर में कई जगहों पर यातायात प्रतिबंध लागू किया जाएगा और उन्होंने कहा है कि Monappa junction, Tivoli junction, Saint John rotary, Sangeet cross road और Chilkalguda junction, MG road, RP road, SP road पर यातायात प्रतिबंध रहेगा। और ये बताया गया है कि परेड ग्राउंड में होने वाली जनसभा की पृष्ठभूमि में कई चौराहे पर जाम लगने की एक आशंका है।
राजीव गांधी प्रतिमा, Greenlands, Prakash Nagar, Rasoolpura, city plaza, SBH, YMCA, Saint John rotary, Sangeet चौराहा, अलुगुड्डा, बावी और मेट्टुगुड्डा, चिलकलगुड्डा, ब्रुकबॉन्ड, टिवोली, बालमराय, स्वीकार उपकार, सिकंदराबाद क्लब, तिरुमलगिरी, तांडबंद। यातायात पुलिस ने यात्रियों को सलाह दी है कि वे सेंट्रल पॉइंट रूटों पर यात्रा न करें। उन्होंने कहा है कि टिवोली क्रॉस रोड और प्लाजा क्रॉस रोड के बीच का रास्ता बंद रहेगा। इसमें यह उल्लेख किया गया है कि स्वीकार उपकार जंक्शन के बीच और इसके विपरीत एसबीएस क्रॉस रोड के बीच सड़क को बंद कर दिया जाएगा। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से ट्रेन से यात्रा करने वाले नियमित यात्रियों को सलाह दी जाती है कि वे समय पर रेलवे स्टेशन पहुंचें। और ये कहा गया है कि चिलकलागुड्डा जंक्शन की तरफ से सिकंदराबाद स्टेशन में प्रवेश प्रतिबंधित कर दिया गया है। सामान्य यात्रियों और वाहनों को चिलकगुड्डा जंक्शन से सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन में प्रवेश करना चाहिए। ट्रैफिक पुलिस ने लोगों से अपील की है कि वे ट्रैफिक जाम को ध्यान में रखते हुए अपनी यात्रा की योजना बनाएं।
छावनी बीआरएस में वर्चस्व की जंग दिन ब दिन तेज होती ही जा रही है। पार्टी के बड़े सदस्य रहे विधायक सायन्ना के निधन से ऐसे लोगों की कमी हो गई थी जो सभी नेताओं को साथ एक साथ मिलकर नेतृत्व कर सके। विधायक टिकट के दावेदार अपनी उपस्थिति दर्ज कराने की बेताब है। नेता और कार्यकर्ता अपना सीट पकड़ रहे क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा कि इस पृष्ठभूमि में आयोजित होने वाली आध्यात्मिक सभाओं में उन्हें किसका अनुसरण करना चाहिए।
भौगोलिक दृष्टि से जहां तक सांसद का संबंध है, हैदराबाद जिले में छावनी निर्वाचन क्षेत्र मलकाजगिरी के अधीन है। मलकाजगिरी सांसद हो या फिर विधायक, यहां शुरू से ही उम्मीदवारों का दबदबा रहा है। इस पृष्ठभूमि में वर्तमान मंत्री मल्ला रेड्डी, जो अतीत में मलकाजगिरी के सांसद थे, स्वाभाविक रूप से पार्टी नेताओं के समर्थन का एक प्रमुख स्रोत है। मल्ला रेड्डी के दामाद राजशेखर रेड्डी, जो 2019 में बीआरएस पार्टी से चुनाव लड़े और हार गए, ये सुनिश्चित करने के लिए भी सावधान रहे कि बोर्ड के सभी सदस्य उनकी तरफ है। दिवंगत विधायक सायन्ना ने भी मर्री के वर्चस्व पर सवाल उठाए हैं और इस क्रम में बोर्ड चुनाव की घोषणा के साथ ही स्वाभाविक रूप से मर्री ने अपने समूह में बोर्ड के पूर्व सदस्यों के साथ बैठक की व्यवस्थाएं की है। दो दिन बाद विधायक सायन्ना की मौत हो गई और अचानक से स्थिति बदल गई। विधायक सायन्ना के दसवीं समाप्त होने से अगले दिन मंत्री तलसानी ने सायन्ना की बेटियों लास्य नंदिता, निवेदिता और बोर्ड के पूर्व सदस्यों में से एक जक्कूला महेश्वर रेड्डी को अपने आवास पर बुलाया और बात की है। उन्होंने मौके पर ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बोर्ड चुनाव के पार्टी की गतिविधियों की घोषणा की और आम सभा बुलाई है। अपरिहार्य कारणों से आम सभा दो बार स्थगित की गई और इसी के साथ एक बार फिर विधायक की बेटियों जेएमएमआर और मर्रीगुट के एक अन्य प्रमुख नेता ने बोर्ड के पूर्व सदस्य पांडु यादव को बुलाया और उनसे बात की है। तेलंगाना भवन में उनके नेतृत्व में आध्यात्मिक सभाओं की एक तैयारी बैठक आयोजित की गई और लेकिन इस कार्यक्रम में भी मैरिज को नहीं बुलाया गया था। बोर्ड के पूर्व सदस्य भी मर्री राजशेखर रेड्डी को बिना बताए इन बैठकों में गए और उन्होंने अपना गुस्सा जाहिर किया है। पार्टी के निकट की आंच लगाए निगम के अध्यक्ष मन्ने कृषांक एरोला श्रीनिवास और गज्जेला नागेश ने भी इस बैठक में न बुलाए जाने पर नाराजगी जताई है।
पिछले महीने की 25 तारीख को बोलारम में हुई पहली भावना सभा ने पार्टी में फूट को उजागर कर दिया। कई नेताओं ने दोष लगाया कि बोर्ड के पूर्व सदस्य वार्डों के अनौपचारिक प्रभारी के रूप में कार्य कर रहे थे। इस बैठक में मन्ने कृषांग, गजेला नागेश, अरोला श्रीवास को आमंत्रित नहीं किया गया था। श्री गणेश जो पिछले चुनाव में भाजपा से चुनाव लड़े थे और वर्तमान में बीआरएस में है, को भी पार्टी नेताओं ने दूर रखा था। इस संदर्भ में निगम के अध्यक्षों ने अपनी नाराजगी व्यक्त की और प्रधान कार्यालय का ध्यान नहीं दिलाया। सुधारात्मक उपायों के तहत मंत्री तलसानी ने एक बार फिर से मैदान में कदम रखा है। विधायक आवास में उनके कार्यालय में आम सभा हुई। इस बैठक में प्रभारी के संबंध में कोई निर्णय नहीं लिया गया, जिसमें मर्री सहित तमाम प्रमुख नेता शामिल हुए। गौरतलब है कि एक बार फिर तमाम नेता सार्वजनिक क्षेत्र में ऐसी गतिविधियां कर रहे हैं जैसे वे किसी के हैं। उनके रिश्तेदार सैन्य की एक बेटी को आगामी चुनाव में टिकट देने की मांग कर रही है, वरना कुछ नेता सैन्य के प्रमुख अनुयायियों में से एक मुबीदी मधुकर और सामने ला रहे हैं। इस पृष्ठभूमि में कार्यकर्ता चर्चा कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में पार्टी की स्थिति किस तरह बदलेगी।
मंत्री हरीश राव ने कहा है कि बीजेपी तेलंगाना सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा है कि चोरों की गिरफ्तारी के बाद जांच सुचारू रूप से चल रही है। मंत्री हरीश राव ने संगारेड्डी जिले के मोगुदवमपल्ली मंडल की आध्यात्मिक सभा में भाग लिया है। उन्होंने कहा कि गीता रेड्डी ने बतौर मंत्री कुछ नहीं किया है।
उन्होंने ये कहा है कि निजी अस्पताल फल फूल रहे हैं, लेकिन अब लोग सरकारी अस्पतालों पर भरोसा कर रहे हैं। उन्होंने ये कहा है कि शिक्षा और चिकित्सा में काफ़ी विकास हुआ है और कई गुरुकुल शुरू किए गए हैं।
मंत्री सबिता इंद्रा रेड्डी और मेयर परिजात नरसिम्हा रेड्डी ने रंगारेड्डी जिले के बडंगपेट नगर निगम के तहत 58 और 59 जीओ के माध्यम से नियमित किए गए पात्र व्यक्तियों को हाउस टाइटल वितरित किए हैं। सीएम के सीआर ने अस्वीकृत उम्मीदवारों को एक और मौका दिया है और सुझाव दिया है कि जो पात्र है वे इस महीने की 30 तारीख तक फिर से आवेदन आवेदन करें।
माहेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र में 1200 लोगों को हाउस टाइटल डीड वितरित किए गए हैं। मंत्री सबिता इंद्रा रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना में हम सभी समुदाय के लोगों के कल्याण और विकास के साथ शासन कर रहे हैं।
भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डी के अरुणा ने कहा कि राजनीतिक दुश्मनी की वजह से संजय को गिरफ्तार किया गया और उन्होंने यह भी कहा है कि टीएसपीएससी केस को डाइवर्ट करने के लिए बंडी संजय को गिरफ्तार किया गया था। केसीआर का यह बयान कि वह देश भर में चुनाव का खर्च उठाएंगे और अब ऐसा लग रहा है कि वह कह रहे हैं कि वे तेलंगाना को लूटेंगे और देश में चुनाव पर खर्च करेंगे। पेपर लीक मामले से ध्यान भटकाने के लिए रात दिन गिरफ्तारियां की जा रही है।
हनुमान शोभा यात्रा से पहले गोशा महल के भाजपा विधायक राजा सिंह को पुलिस ने पूर्व गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस ने उसे तब गिरफ्तार किया जब वह गालीगुडा से शोभा यात्रा के लिए निकल रहे थे।
पुलिस का कहना है कि राजा सिंह को इसलिए पूर्व गिरफ्तार किया गया था क्योंकि वह पिछले जुलूसों में भाग लेने के दौरान विवादित टिप्पणी कर रहे थे। राजा सिंह ने पुलिस से पूछा कि शोभा यात्रा के दौरान कभी मेरी वजह से कोई परेशानी का सामना किया है।
टीएमपीएस के आयोजन अध्यक्ष गारे वेंकटेश मडिगा ने मांग की कि सरकार दलित सेवा रत्न पुरस्कार बेचने वाले दलालों के खिलाफ कार्रवाई करे। गारे वेंकटेश ने मीडिया सरकार से दलित रत्न सेवा पुरस्कार बेचकर पैसे कमाने वाले दलालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की अपील की है, जो दलित समाज के बारे में नहीं जानते हैं और जो महाअनुभवों के इतिहास और महानता को नहीं जानते हैं।
दलित सेवा रत्न पुरस्कार सरकार द्वारा दिया जाने वाला वास्तविक दलित सेवा रत्न पुरस्कार है, जो उन नेताओं को याद दिलाने के लिए दिया जाता है जो दलित जाति के लाभ, जीवंतता और विकास के लिए लगातार अपनी ऊर्जा लगाते हैं, अपने परिवार को त्याग देते हैं और राष्ट्र सेवा को सर्वोपरि मानते हैं। वेंकटेश मडिगा ने कहा कि वेंकटेश मडिगा ने वर्तमान राज्य सरकार और सीएम केसीआर से हस्तक्षेप करने और दलित रत्न पुरस्कार बेचने वाले दलित दलालों के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा है।
भाजपा नेताओं ने अमीरपेटा में एलईडी स्क्रीन से लेंस वाहनों का शुभारंभ किया है। इस महीने की आठ तारीख को प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा के अवसर पर उनके स्वागत के लिए अमीरपेट नगर सेवक कटिनेनी सरला ने मेरी शशिधर रेड्डी और श्याम सुंदर गौड़ के साथ एलईडी स्क्रीन वाले वाहनों की शुरुआत की है।
नगर सेवक ने बड़ी संख्या में लोगों से सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में होली सभा को सफल बनाने का एक आह्वान किया है। इस कार्यक्रम में भाजपा के कार्यकर्ता शामिल हुए।
एलबी नगर विधायक सुधीर रेड्डी के नेतृत्व में सरूर नगर में हनुमान शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। हनुमान जयंती जुलूस इंदौर स्टेडियम से शुरू होकर करमन घाट हनुमान मंदिर तक गए हैं।
विधायक सुधीर रेड्डी के नेतृत्व में हनुमान जयंती शोभा यात्रा का एक भव्य आयोजन किया गया और इस शोभा यात्रा में बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। जय श्री राम के जयकारे से पूरा करमन घाट हनुमान मंदिर गुंजयमान हो गया है।
विशाल शोभा यात्रा हनुमान जयंती समारोह के उपलक्ष्य में चार मीनार निर्वाचन क्षेत्र के घंसी बाजार में आयोजित आंखों का भव्य उत्सव है और इस रैली में बड़ी संख्या में हनुमान भक्त शामिल हुए हैं।
इस रैली में स्थानीय क्षेत्रों के अलावा शहर के कई हिस्सों से श्रद्धालु ने भी भाग लिया और एक विशेष पूजा अर्चना की है। महोत्सव के आयोजक और भाजपा के वरिष्ठ नेता मेघा रानी ने कहा है कि हर साल हनुमान जयंती के अवसर पर वे विशाल शोभा यात्रा का आयोजन करते हैं।
तिहाड़ में बंद सुकेश चंद्रशेखर ने अपने वकील अनंत मलिक के माध्यम से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को एक नया पत्र जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि वह दिल्ली शराब घोटाला के संबंध में एक वरिष्ठ बीआरएस नेता सहित विभिन्न नेताओं के साथ हुई 703 व्हाट्सएप चैट में से पहली को जारी करेंगे।
दिल्ली के सीएम को संबोधित पत्र में चंद्रशेखर ने कहा है कि चैट स्पष्ट रूप से आपके केजरीवाल और आप नेता सत्येंद्र जैन एसआईसी द्वारा टीआरएस कार्यालय को 15 करोड़ रुपए की डिलीवरी के निर्देश दिखाएगी और टीआरएस नेता से स्वीकृत और पुष्टि का टोकन भी दिखाएगी। उसने अपने और आप नेता के बीच संदेशों का एक श्रृंखला साझा करने की धमकी दी है और उन्होंने दावा किया है कि चैट का स्क्रीनशॉट स्पष्ट रूप से दिखाएगा कि केजरीवाल और आप किस तरह के टीआरएस, अब बीआरएस और उसके नेता के साथ मिलीभगत कर रहे थे और सीधे तौर पर व्यक्तिगत स्तर पर वित्तीय लेन देन और कारोबार कर रहे थे। वादी के अनुसार इस सप्ताह व्हाट्सएप चैट का एक टीजर जारी किया जाएगा जो 703 में से एक है। मैं जो चैट सबसे पहले जारी कर रहा हूँ वह मेरे और टीआरएस के एक वरिष्ठ नेता के बीच की चैट है। तो यह चैट शुरुआत के लिए है, चंद्रशेखर ने दिल्ली के सीएम को संबोधित अपने पत्र में कहा। यह कहते हुए कि व्हाट्सएप चैट का स्क्रीनशॉट केवल शुरुआत के लिए जारी किया जा रहा है, उन्होंने कहा है कि मुख्य पाठ्यक्रम मिक्शन शैली की ब्लॉकबस्टर होगी, इसलिए केजरीवाल जी टीजर के लिए अपने सहयोगी के साथ खुद को तैयार करें। और उन्होंने कहा है कि चैट स्पष्ट रूप से साउथ ग्रुप और टीआरएस उसके नेता के साथ आपकी साठगांठ की पुष्टि करेगा, जो शराब गेट में जांच के दायरे में है। चैट स्क्रीनशॉट भी दिखाएगा कि कैसे टीआरएस के नेता को 15 करोड़ रुपए देने के निर्देश दिए गए हैं। एक सहयोगी एपी अरुण पिल्लई, जिन्होंने एक ब्लैक रेंज रोवर स्पोर्ट 6060 में टीआरएस हेडक्वार्टर के अंदर खड़ी विंडशील्ड पर एक एमएलसी स्टिकर के साथ नकदी के बक्से रखे थे। चंद्रशेखर ने अपने पत्र में ये उल्लेख किया है। चंद्रशेखर ने कहा है कि वह आप सभी के साथ नार्को और पॉलीग्राफ टेस्ट कराने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि इसके बाद कानून को फैसला करने दें, क्योंकि मैं केवल बात नहीं करने जा रहा हूँ। मैं 2015 से 2023 तक हर एक बयान, हर सबूत के लिए सबूत दे रहा हूँ।
क्या मोदी का हैदराबाद दौरा राजनीतिक मोड़ लेगा? पहले जब प्रधानमंत्री मोदी हैदराबाद आए थे तो ऐसा कोई हॉट टॉपिक नहीं था, लेकिन चुनाव आते आते राज्य भर में बीजेपी की बढ़ती ताकत और साथ ही बीआरएस के लिए घटता समर्थन, मोदी का आगमन भाजपा के लिए उत्साहजनक लग रहा है, जबकि बीआरएस पार्टी कुछ हद तक निराश है। एक तरफ जहां बीजेपी सरकार की यह आलोचना हो रही है कि उसने तेलंगाना के विकास के लिए कुछ नहीं किया, वहीं मोदी के दौरे ने ऐसे समय में गर्मी बढ़ा दी है जो बीजेपी नेता बीआरएस उतनी ही जमकर फटकार लगा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 अप्रैल को हैदराबाद आएंगे। वह बेगमपेट एयरपोर्ट से सीधे सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पहुंचेंगे और उसी दिन मोदी दूसरे वंदे भारत ट्रेन शुरू करेंगे, जो तेलुगु राज्यों के बीच सिकंदराबाद से तिरुपति तक चलेगी। बाद में मोदी सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के आधुनिकीकरण कार्यों की आधारशिला रखेंगे। यात्रियों को अगले 40 साल तक जरूरी सुविधाएं मुहैया कराने के लिए रेलवे स्टेशन को विकसित किया जाएगा। हैदराबाद शहर प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा के लिए तैयार है। विभिन्न विकास कार्यक्रमों के शुभारंभ के साथ ही प्रधानमंत्री मोदी परेड ग्राउंड में जनसभा में शामिल होंगे और संबोधित करेंगे। भाजपा नेताओं ने केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी, प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय, संसदीय बोर्ड के सदस्य और सांसद डॉक्टर के लक्ष्मण के साथ प्रधानमंत्री मोदी के दौरे की तैयारियों का जायजा लिया है। दूसरे वंदे भारत मंच का दौरा करने के बाद नेताओं ने परेड ग्राउंड में आयोजित जनसभा की व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया। बीजेपी नेताओं ने कहा कि मोदी के दौरे के दौरान सभी इंतजाम पूरे कर लिए गए हैं। इसी मौके पर भाजपा सरकार तेलंगाना के लिए जो कुछ नहीं कर रही है, उसकी आलोचना करने वाले बीआरएस नेता सक्रिय हो गए हैं। उन्होंने शिकायत की कि बीआरएस नेता कायर हो गए हैं, जो यह नहीं देख सकते कि वे तेलंगाना के विकास के विकास के लिए कितना कुछ कर रहे हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय ने कहा कि राज्य सरकार विकास कार्यों में सहयोग नहीं कर रही है। बीआरएस के नेता विकास को पहुंचा नहीं पा रही है, इसलिए उन्होंने केंद्र पर कीचड़ उछालने का आरोप लगाया। राज्य सरकार एमएमटीएस के दूसरे चरण के कार्यों में भी सहयोग नहीं कर रही है। भले राज्य सरकार शेयर फंड नहीं दे रही है। मोदी ने बताया कि सरकारी फंड से काम शुरू किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि लोग चाहते हैं कि उनके इलाकों में भी वंदे भारत ट्रेन चलाई जाए, क्योंकि वे कम खर्चे में कम समय में गंतव्य तक पहुंच रहे हैं। बताया जाता है कि वे लगभग उसी समय गंतव्य तक पहुंच रहे हैं जिस समय उड़ान का समय होता है। किशन रेड्डी ने खुलासा किया है कि सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन का पुनर्निर्माण 8 अप्रैल को किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि मोदी दोहरीकरण का काम शुरू करेंगे, जो 1400 करोड़ की लागत से किया गया है। उन्होंने यह भी कहा है कि एक हजार तीन सौ छियासठ करोड़ से बीबीनगर एम्स के एक नए भवन का शिलान्यास किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ने भले ट्रिपल आर सड़क निर्माण के लिए 500 करोड़ रुपए आवंटित किए हो, लेकिन अब तक एक रुपए भी नहीं दिया गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि राज्य सरकार के विकास कार्यों में सहयोग नहीं कर रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार एमएमटीएस चरण 2 की उपेक्षा कर रही है। उन्होंने कहा कि वह एमएमटीएस फीस 2 पर 4 साल से राज्य सरकार को पत्र लिख रही है, लेकिन वे जवाब नहीं दे रही। किशन रेड्डी ने आलोचना की कि एक, अ, एमएमटीएस में देरी हुई क्योंकि राज्य सरकार ने भाजपा सांसद लक्ष्मण ने मंत्री केटीआर द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आलोचना की कड़ी निंदा की है। बीआरएस नेताओं ने टिप्पणी की है कि मोदी का विकास अकल्पनीय है। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के आगमन के अवसर पर सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन का निरीक्षण किया और कहा है कि यह तेलंगाना राज्य में भाजपा सरकार के विकास का एक प्रमाण है। उन्होंने नौकरी के नाम पर लाखों युवाओं को ठगने के लिए केसीआर सरकार की आलोचना की। उन्होंने कहा कि बीआरएस नेताओं के पास प्रधानमंत्री मोदी का आमना सामना नहीं है। उन्होंने तेलंगाना सरकार के एक अक्षम सरकार के रूप में आलोचना की जो अपने वादों को पूरा नहीं कर सकी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना सरकार के असहयोग के कारण केंद्रीय परियोजनाओं में देरी हो रही है। उन्होंने कहा कि रेल विभाग से तेलंगाना को इतनी बड़ी धनराशि आवंटित की गई जितना पहले कभी नहीं की गई। उन्होंने कहा कि मोदी तेलुगु राज्य के विकास के लिए काम कर रही है। उन्होंने तेलुगु राज्यों को दूसरी वंदे भारत ट्रेन देने के लिए केंद्र के प्रति आभार व्यक्त किया है।
शमशाबाद एयरपोर्ट पर एक बार फिर अवैध सोना जब्त किया गया है और इस बार तस्कर ने अधिकारियों द्वारा पकड़े जाने से बचने के लिए सूर्या स्टार वीडियो के दृश्य का अनुसरण किया है। वहीं उसने 32 लाख का सोना अपने पेट में छिपा लिया और सोने को एयरपोर्ट के रास्ते गुजारने की कोशिश की। हालांकि जब अधिकारियों को शक हुआ तो उन्होंने उसे गिरफ्तार कर लिया और अपने अंदाज में उससे पूछताछ की है।
सोने की तस्करी के लिए तस्कर पहले भी तरह तरह के हथकंडे अपनाते पकड़े जा चुके हैं और इस बार एक तस्कर ने अपनी पेट में 32 लाख का 514 ग्राम सोना छिपा रखा था। कहीं भी छुप जाने वाले हमारे पुलिस ने इस श्रेणी को भी पकड़ा है। शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अधिकारियों ने एक बार फिर अवैध सोना पकड़ा है। सीमा शुल्क अधिकारियों द्वारा पकड़े जाने से बचने के लिए एक यात्री ने अपने पेट में सोना छिपाकर अवैध रूप से हवाई अड्डे को पार करने की कोशिश की, लेकिन अधिकारियों को ये शक हुआ कि और उसने हिरासत में लेकर अपने अंदाज में जांच पड़ताल की। उनके पेट में छिपे राज के साथ साथ सोने का मामला भी सामने आया। रियाद के एक शख्स ने सोने का पेस्ट बनाया, उसे कैप्सूल में भरकर अपने पेट में छुपा लिया और प्लेन से उतरकर एयरपोर्ट से निकलने की कोशिश की है, लेकिन जैसे ही सीमा शुल्क अधिकारियों को उसकी हरकतों पर संदेह हुआ, उन्होंने तुरंत उसे हिरासत में ले लिया और अपने अंदाज में उसे पूछताछ की है। जैसा कि आरोपी ने कहा कि उसने अपने पेट में तीन कैप्सूल के रूप से सोना छुपाया था। अधिकारियों ने उसे तुरंत चिकित्सा के लिए अस्पताल पहुंचाया। सीमा शुल्क अधिकारियों ने पेटी से 32 लाख रुपए मूल्य का 514 ग्राम सोना जब्त किया है। बाद में आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया, मामला दर्ज किया गया और जांच अब जारी है।
हैदराबाद में गुरुवार को तेज हवाओं के साथ शहर के कई हिस्सों में बारिश हुई। बारिश ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम जीएचएमसी क्षेत्र के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में शुरू हुई और कुछ घंटों तक ये जारी रही है।
बारिश के अलावा सिकंदराबाद के कुछ हिस्सों में ओलावृष्टि भी हुई है, जिससे सड़कों पर खड़े कुछ वाहनों को नुकसान पहुंचा।
कई लोगों ने ओलावृष्टि की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर साझा किया है। बारिश ने जहां चिलचिलाती गर्मी से काफी राहत दी, वहीं सड़कों पर राहगीरों को भी परेशानी हुई है। शहर के कई निचले इलाकों में जल भराव देखा गया, जिससे यातायात जाम हो गया। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने एक एडवाइजरी जारी कर लोगों से सावधानी से वाहन चलाने और जल जमाव वाले क्षेत्रों से बचने को आग्रह किया है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने अप, अपने अगले कुछ दिनों तक शहर में बारिश की भविष्यवाणी की थी और इस अचानक हुई बारिश को उसी के लिए जिम्मेदार ठहराया गया है। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में शहर के अलग अलग इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी भी जारी की है। कई नेटिजन्स ने ओलावृष्टि और भारी बारिश की वीडियो सोशल मीडिया पर साझा करते हुए कहा है कि बारिश शहर के गर्म मौसम से बहुत ज़रूरी राहत के रूप में आती है। बारिश के पूर्वानुमान के बावजूद आईएमडी ने भविष्यवाणी की है कि हैदराबाद में अधिकतम तापमान 36 से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग हैदराबाद ने 7 अप्रैल तक पूरे तेलंगाना राज्य के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है और क्योंकि गुरुवार और शुक्रवार को और बारिश होने की उम्मीद है। हैदराबाद में 5 अप्रैल को भारी बारिश हुई, जिससे शहर के विभिन्न हिस्सों में बिजली कटौती हुई है। अत्तापुर के पास पीवीएनआर एक्सप्रेसवे के नीचे सड़क सहित विभिन्न स्थानों पर जल भराव भी देखा गया है, जिससे कुछ समय के लिए यातायात धीमा हो गया। बुधवार को Telangana state development planning society के अनुसार शेखपेट में सबसे अधिक 26.5 मिमी बारिश दर्ज की गई और इसके बाद आसिफ नगर 19.8 मिमी और गोलकुंडा 18 मिमी और राजेंद्र नगर 15.5 मिमी, खैरताबाद 11.3 मिलीमीटर और अमीरपेट 10 मिलीमीटर का स्थान रहा है।